मंडली से लड़ाई के बाद टीना और अर्चना के पास क्या कुछ बोली प्रियंका, सुनकर आपको भी आएगी हंसी। चलिए दोस्तों बात करते हैं, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो प्रोमो में तो आप सभी ने देख ही लिया है कि किस तरीके से मंडली एकदम खिलाफ हो चुकी है एक बार फिर से प्रियंका के। अब मंडली को वेकअप कॉल दिया जाए और मंडली प्रियंका से ना भिड़े, ऐसा कभी हो नहीं सकता। जब जब उन्हें गेम खेलने के लिए कहा गया है तब तब वो प्रियंका से भिड़ते नजर आए हैं। यहाँ पर देखा जाए तो शिव ने भी परंपरा को कायम रखते हुए ऐसा ही किया। जैसे ही वीकेंड का वार में उनको वेकअप कॉल दिया गया, उसके बाद उन्होंने टिकट टू फिनाले टास्क में प्रियंका से भिड़ना शुरू कर दिया। और ये लड़ाई किस लेवल तक गई है फिलहाल ये हमें एपिसोड में ही देखने को मिलेगा दोस्तों। लेकिन बाद में प्रियंका, टीना और अर्चना बैठे हैं बाहर, जहां पर अर्चना खाना खा रही है और प्रियंका को भी चटनी खिला रही है। उस पर प्रियंका कहती है कि देखो यार, मैंने आज इतना अच्छा सूट पहना था और ये मंडली वालों ने मेरी छीछा लेदर कर दी। मेरे कपड़ों के हिसाब से ना मेरा बॉडी लैंग्वेज आता है, जिस तरीके के मैंने कपड़े पहने हो, और ये सूट वूट में ना लड़ाई नहीं होती, तो एकदम क्लासी से हम बने घूमते रहते हैं, तो ये सूट वूट में लड़ाई नहीं होती। तो यहाँ पर प्रियंका और टीना, तो यहाँ पर अर्चना और टीना हंसते हुए नजर आते हैं। टीना कहती है कि हाँ, ये सूट में लड़ाई नहीं होती, एक बार मैंने भी ऐसा अच्छा सा सूट पहना था और शालीन से मेरी इतनी गंदी लड़ाई हुई थी। जिस पर प्रियंका कहती है कि अच्छा हुआ फिर हाईलाइट हो गई तुम। तो दोस्तों क्या कुछ है आपको इस बारे में कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए, क्योंकि लड़ाई के बाद भी प्रियंका मंडली की चुगलियां नहीं कर रही है, उल्टा ये सोच रही है कि यार सूट में मुझसे ही नहीं लड़ा जाता।